Hello students, this is Pooja, welcome to our class. आज हम करने वाले हैं exercise 6.3 question number 3 integers. तो स्टेटमेंट क्या दी है देखते हैं। Fill in the blank A part minus eight plus dash is equal to zero. Okay, तो हमें पता ही है कि हमें कुछ लिखना है यहाँ डैश में जिससे कि ये आंसर ज़ीरो बन जाए। आपको याद होगा एडिटिव इनवर्स। ओके, तो एडिटिव इनवर्स क्या होता है? देखो, कोई भी एक नंबर जो प्लस में है और एक नंबर वही सेम नंबर जो माइनस में है, अगर हम उन दोनों को ऐड कर दें तो उसका आंसर ज़ीरो आ जाएगा। इसको बोलते हैं एडिटिव इनवर्स। अब इस नेम से ही देखो, एडिटिव का मतलब क्या? जो ऐड हो जाए। इनवर्स मतलब उसका उल्टा, उसका ऑपोजिट। मतलब हम ऐड कर दें दो ऑपोजिट नंबर्स को, ठीक है, ऐड कर दो ऑपोजिट को। मान लो मैंने एक नंबर ले लिया फोर, ओके, तो फोर में मतलब प्लस का फोर ले लो, इसको आप ऐड कर दो, इसका ऑपोजिट क्या होगा प्लस के फोर का? माइनस फोर, है ना। तो हमने प्लस के फोर में माइनस का फोर प्लस कर दिया, मतलब ऐड कर दिया, तो इसका आंसर हमेशा क्या आएगा? ज़ीरो, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम एडिटिव इनवर्स, मतलब किसी भी नंबर में उसका उल्टा नंबर ऐड कर दो, यानी कि प्लस का फाइव है तो उसमें माइनस का फाइव ऐड कर दो, प्लस का थ्री है तो माइनस का थ्री ऐड कर दो, या फिर वो पहला नंबर माइनस का हो सकता है कि माइनस का ट्वेल्व दिया है उसमें प्लस का ट्वेल्व ऐड कर दो, तो आंसर हमेशा हमारा कितना आएगा? ज़ीरो, ठीक है। तो ये होते हैं एडिटिव इनवर्स। अब हम इसको एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं हम, लाइक like हमसे पूछ लेते हैं एग्ज़ाम में कि ट्वेल्व का एडिटिव इनवर्स क्या है, तो हमें पता ही है कि ट्वेल्व में क्या ऐड करेंगे जब ज़ीरो आएगा, इसके आगे कुछ नहीं है, तो मतलब ये प्लस का ट्वेल्व है, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा? माइनस का ट्वेल्व, ठीक है। ऐसे ही अगर हमसे पूछ लें कि माइनस ट्वेल्व का एडिटिव इनवर्स क्या है, तो हम इसका आंसर क्या देंगे? प्लस का ट्वेल्व। ओके, तो कोई भी दो नंबर जिनको ऐड करेंगे आंसर ज़ीरो आएगा, वो क्या होगा? एडिटिव इनवर्स, सेम नंबर, ठीक है। अभी करते हैं हम question part A.
सो वही आइडेंटिटी को फॉलो करते हुए हमें इस क्वेश्चन को करना होगा। देखो हमें बोला कि माइनस एट में कुछ ऐड कर दो कि ज़ीरो आ जाए। हमें तो आइडेंटिटी आती है, हमें फॉर्मूला पता है कि माइनस एट में हम अगर प्लस का एट ऐड कर देते हैं तो आंसर ज़ीरो आएगा, क्योंकि इसका एडिटिव इनवर्स क्या है, प्लस का eight. So this is the answer. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि माइनस एट दिया है इज इक्वल टू ज़ीरो, तो प्लस के एट की जगह एट लिख दो, ठीक है। So let's move to the B part. So the statement of B part is given thirteen plus dash is equal to zero. अब आपको एडिटिव इनवर्स आ गए, आपके लिए क्वेश्चन बिल्कुल इजी हो गए हैं। थर्टीन में क्या प्लस करोगे कि ज़ीरो आएगा, इसका उल्टा मतलब कि माइनस का थर्टीन, ठीक है। आई होप समझ आ रहा होगा। Let's move to the C part. So the C part is given twelve plus bracket में है minus twelve is equal to dash. Answer क्या आएगा? अब देखो यहाँ पर ट्वेल्व है, यहाँ पर भी ट्वेल्व है, ये प्लस वाला ट्वेल्व है, ये माइनस वाला ट्वेल्व है, दोनों को ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा, zero. Simple. Let's move to the D part. So the statement of D part is given minus four plus dash is equal to minus twelve. मतलब यहाँ पर क्या ऐड करोगे इसमें कि ये क्या बन जाएगा, माइनस का ट्वेल्व। अब ये थोड़ा सा कुछ अलग है, आपको अभी नहीं आता ये, तो इसके लिए हम एक स्टेटमेंट रीड कर लेते हैं जो क्या दी है, the subtraction of an integer, एक इंटीजर का सब्ट्रैक्शन दूसरे नंबर में से is the same as the addition, वो एडिशन ही होगा। कैसे? ऑफ इट्स एडिटिव इनवर्स। मतलब अगर हम एक नंबर को दूसरे में से सब्ट्रैक्ट करने की बजाय उस नंबर में दूसरे नंबर का एडिटिव इनवर्स ऐड कर दें तो आंसर सेम आएगा। एक क्वेश्चन करके देख लेते हैं। मान लो हम दोनों मेथड से कर लेते हैं, एक तो वो वाला जो हम करते आ रहे हैं और एक ये वाला मेथड। देखो हमें बोला कि सब्ट्रैक्ट माइनस थ्री फ्रॉम फाइव, यहाँ भी सेम स्टेटमेंट लिख देते हैं हम, सब्ट्रैक्ट माइनस थ्री फ्रॉम फाइव। तो अभी हमें बोला कि इसको सब्ट्रैक्ट करो, हम क्या करेंगे अपने नॉर्मल रूल से, फ्रॉम के बाद वाला पहले लिखते हो आप, है ना। अब इसमें से माइनस करोगे किसको, फ्रॉम से पहले वाले को जो माइनस का थ्री है, ठीक है। यहाँ भी लिख लेते हैं हम इसको, फाइव में से माइनस करना है माइनस का थ्री, ओके। अब देखो, अब मैंने इसको सिंपली सोल्व किया, ये है फाइव माइनस माइनस क्या बन जाएंगे, plus three, answer is eight.
ओके, अब यहाँ करके देख लेते हैं। देखो हमें फिर से वही स्टेटमेंट दी है कि सब्ट्रैक्ट माइनस थ्री फ्रॉम फाइव। अब हम इसको इस तरीके से नहीं करेंगे, हम इसको करेंगे इस तरीके से। उसमें क्या है, देखो हमें बोला कि सब्ट्रैक्शन जो है वो सेम है एज एडिशन। किसका addition? Of additive inverse. Additive inverse का एडिशन मतलब क्या, सब्ट्रैक्शन को हम एडिशन में चेंज कर देंगे। तो हम कैसे करेंगे, अब देखो इस question को, हमने यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करना है माइनस थ्री को फाइव में से, तो आप ऐसे करो या फिर आप ऐसे कर दो कि फाइव तो पहले लिखोगे, इसमें आप सब्ट्रैक्शन की जगह एडिशन कर दो। Subtraction is same as addition. कब सेम होगा? जब आप इस नंबर का जो सब्ट्रैक्ट करना है, जिसको माइनस करना है, उसका एडिटिव इनवर्स यहाँ पर ऐड कर दो। ऐड कर दिया, इसका एडिटिव इनवर्स लिख दो। माइनस थ्री का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? प्लस का थ्री। ठीक है, एक बार रिपीट कर लेते हैं कि सब्ट्रैक्शन जो है वो सेम है एडिशन के, लेकिन शर्त क्या है कि सब्ट्रैक्शन जिसमें से करना है उसमें ऐड कर दो इस नंबर का एडिटिव इनवर्स। ओके, अब देखो फाइव प्लस प्लस क्या बन जाएगा, plus three and five plus three eight. तो आंसर तो सेम ही रहेगा। तो हमें कई बार ये वाले रूल यूज़ करने होते हैं, तभी हम आपको ये वाली स्टेटमेंट रीड करा रहे हैं। तो अभी करके देखते हैं अपना question. तो अभी हम इस स्टेटमेंट को यूज़ करते हुए इस question को सोल्व करेंगे। ठीक है, तो हमने ढूंढना है कि यहाँ पर क्या आएगा जिसको हम इसमें ऐड कर दें और माइनस का ट्वेल्व आ जाए। तो मान लो कि यहाँ पर ए आएगा, जस्ट इमेजिन कर लो, मान लो कि ये ए आ गया यहाँ पर। अब हमने ढूंढना है इस ए को, ए कौन सा इंटीजर है जो यहाँ हम लिखते हैं। अब हम सबसे पहले ले लेंगे आंसर। आंसर क्या है, माइनस का ट्वेल्व। ठीक है, अब इस आंसर को ले लो। अब हमने क्या किया था कि सब्ट्रैक्शन जो होता है उसको उस सब्ट्रैक्शन करने की बजाय हम एडिशन कर दें दूसरे नंबर का एडिटिव इनवर्स। तो माइनस ट्वेल्व तो लिख दिया, अब इसमें सब्ट्रैक्शन करने की बजाय एडिशन कर दो, किसका एडिटिव इनवर्स, इसका एडिटिव इनवर्स। ठीक है, अब माइनस फोर का एडिटिव इनवर्स क्या है बताओ, फोर।
ओके, सो अब ये क्या आ गया, अब सिंपली सोल्व कर दो, ये है माइनस ट्वेल्व प्लस प्लस क्या हो जाएगा, प्लस का फोर। अब एक नंबर नेगेटिव है, एक पॉजिटिव है। अब एक नंबर नेगेटिव हो एक पॉजिटिव हो तो क्या होता है, सब्ट्रैक्शन, और साइन कौन सा आता है, बिगर नंबर का। अब इन दोनों में से बिगर कौन है, ट्वेल्व, ये है नेगेटिव तो यहाँ भी साइन लगा दो माइनस का, और ट्वेल्व में से फोर को सब्ट्रैक्ट कर दो, क्या आ जाएगा, एट। ठीक है, तो हमारा आंसर आ गया माइनस का एट। तो अभी हमारा ए जो है वो आ गया माइनस का एट। ठीक है, अब इस ए को इरेज कर दो और यहाँ लिख दो ब्रैकेट में माइनस का एट, मतलब माइनस फोर में माइनस एट ऐड करोगे तो माइनस का ट्वेल्व आ जाएगा। So I hope it's clear. Let's move to the next part. So the statement of E part is given dash minus fifteen is equal to minus ten. अब हम सबसे पहले यहाँ डैश में अपने कन्वीनियंस के लिए ए लिख देते हैं। अब हमें पता है कि हमें ए को ढूंढना है, अब हमें इस डैश से डर नहीं लगेगा। अब ए को ढूंढो कि क्या कौन सा इंटीजर है जो यहाँ पर रखें और उसमें से फिफ्टीन को माइनस कर दें और आंसर आ जाए कितना, माइनस का टेन। अब हमने लास्ट क्वेश्चन में क्या किया था, आंसर लिख दो, आंसर कितना है हमारा, माइनस का टेन। ठीक है, अब इसमें क्या करेंगे, ऐड, एडिशन, एडिशन करेंगे किसका, एडिटिव इनवर्स का। एडिटिव इनवर्स, इसका एडिटिव इनवर्स, माइनस फिफ्टीन का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, इसमें क्या ऐड करोगे कि ज़ीरो बन जाए। एडिटिव इनवर्स क्या होता है, एक नंबर में दूसरे नंबर को अपोजिट साइन के साथ ऐड करो, आंसर ज़ीरो आ जाए। तो माइनस फिफ्टीन का एडिटिव इनवर्स होगा प्लस का फिफ्टीन। ठीक है, क्या किया, आंसर लिया, ये है हमारा आंसर। इस आंसर में एडिशन कर दिया इसका एडिटिव इनवर्स। ओके, अब इसको सोल्व कर लेते हैं। ये है minus ten, as it is लिख दो, प्लस और प्लस क्या बन जाते हैं, फिर से प्लस बन जाएंगे, फिफ्टीन को लिख दो। अब क्वेश्चन थोड़ा और सिंपल हो गया, एक नंबर है नेगेटिव, एक है पॉजिटिव, होगा सब्ट्रैक्शन और साइन आएगा बिगर नंबर का। अब फिफ्टीन में से टेन को सब्ट्रैक्ट कर दो, फाइव आ जाएगा, और बिगर कौन है इन दोनों में से, फिफ्टीन, जो है प्लस का, तो यहाँ भी लिख दो प्लस फाइव। तो ये आ गया हमारा आंसर। तो एक को इरेज करके लिख दो यहाँ पर प्लस फाइव। ठीक है, अब आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हो कि आपने ठीक किया कि नहीं किया। करें वेरीफाई।
देखो आंसर आपने कर दिया वो प्रोसेस से। अब इसको वेरीफाई करके देख लेते हैं, हम रफ वर्क करके देख लेते हैं हमारा कैसे किया। देखो प्लस फाइव लिख लो यहाँ पर, माइनस फिफ्टीन भी लिख लो, ठीक है। इसका आंसर कितना आना चाहिए, ये वाला आंसर चेक करेंगे ना हम। अब प्लस फाइव को ऐसे का ऐसे फाइव लिख लो, माइनस फिफ्टीन लिख लो। अब एक है नेगेटिव, एक है पॉजिटिव। नेगेटिव में से पॉजिटिव को क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट। सॉरी, अब एक है नेगेटिव, एक है पॉजिटिव, तो क्या होगा, सब्ट्रैक्शन। फिफ्टीन माइनस फाइव टेन, बड़ा कौन सा है, फिफ्टीन, तो लगा दो माइनस का साइन। यस, हमारा आंसर तो यही है, सो वेरीफाइड। अभी करते हैं next question. So the statement of fourth question is given, find A part minus seven minus eight minus minus twenty five is in the bracket. ठीक है, अब सब्ट्रैक्शन वाली एक्सरसाइज के लिए हमारा सबसे इंपॉर्टेंट रूल कौन सा था, ये वाला कि माइनस माइनस बन जाएंगे प्लस। जहां बच्चे हमेशा गलती करते हैं वो कौन सा रूल है कि माइनस माइनस बन जाएंगे प्लस। अब ये रूल्स तो आपको सारे लर्न ही हैं, तो हम इसको यूज़ करते हुए कर देंगे क्वेश्चन को सोल्व। तो करते हैं, देखो minus seven as it is, नीचे लिख दो सिंबल के साथ, ठीक है, माइनस एट इसको भी रख दो सिंबल के साथ। अब देखो माइनस ब्रैकेट के बाहर, माइनस ब्रैकेट के अंदर, और दोनों माइनस जब मिलेंगे ब्रैकेट के बाहर और अंदर वाले तो क्या बन जाएंगे, प्लस। यहाँ लिख दो प्लस ट्वेंटी फाइव। अब ब्रैकेट कर दी रिमूव। अब करेंगे आगे क्वेश्चन। अब इस तरह के क्वेश्चंस में क्या होता है, जहाँ थ्री इंटीजर दिए हों या फोर इंटीजर दिए हों, हम क्या करते हैं, नेगेटिव वाले इंटीजर्स को एक साथ रख देते हैं, पॉजिटिव वाले को एक साथ, और फिर वन बाय वन सोल्व करते हैं। तो देखो इन तीनों में से ये दोनों हम देख रहे हैं कि माइनस के हैं, है ना, तो पहले इन दोनों को सोल्व करेंगे, यहाँ आंसर लिखेंगे, इसको ऐसे ही साथ में रख देंगे। माइनस सेवन और माइनस एट दोनों नेगेटिव हैं तो क्या होगा, एडिशन, और साइन भी आएगा माइनस का। माइनस सेवन और माइनस एट क्या बन जाएंगे, माइनस के फिफ्टीन, ठीक है, एडिशन किया और दोनों का साइन माइनस का है तो यहाँ भी लगा दिया माइनस का साइन। अब ये प्लस ट्वेंटी फाइव को ऐसे कैसे यहाँ पर रख दिया, ठीक है। अब क्वेश्चन थोड़ा सिंपल हो गया। अब है एक नेगेटिव इंटीजर, एक है पॉजिटिव इंटीजर, तो क्या होता है, सब्ट्रैक्शन। तो ट्वेंटी फाइव में से फिफ्टीन को सब्ट्रैक्ट कर दो, five minus five zero, two minus one one, plus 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 one और चीज़ थी, क्या थी, साइन कौन सा लगेगा? साइन लगेगा बिगर नंबर का, है ना। तो ये है बड़ा, तो ये है प्लस का, साइन लगा दो, इसको टेन भी लिख सकते हो, ठीक है। सो आई होप ये क्लियर हो गया। Let's move to the next part. So the statement of fourth question is given, find a part minus seven, minus eight, minus minus twenty five is in the bracket. Okay, तो क्या करेंगे हम अपने रूल्स को यूज़ करते हुए इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। ओके, करते हैं start, equals to minus seven as it is, bracket remove कर दिया, minus eight, now minus minus will become plus twenty five, इसके भी ब्रैकेट रिमूव कर दिया अब हमने। अब आगे करते हैं, देखो वन टू थ्री, थ्री इंटीजर्स आ गए। अब थ्री इंटीजर्स वाले क्वेश्चंस में या फोर इंटीजर्स वाले क्वेश्चन में क्या करते हो आप, माइनस के नंबर्स को एक साथ रख देते हो, प्लस वाले नंबर्स को एक साथ, और फिर उनको अलग-अलग से सॉल्व करके फिर लास्ट में एक साथ सॉल्व करते हो, ठीक है। अब करके देखते हैं। देखो यहाँ पर ये दोनों ही नंबर माइनस के दिए हुए हैं, ये वाला नंबर है प्लस का। अब इन दोनों को पहले सोल्व करेंगे, आंसर यहाँ लिखेंगे और इसको ऐसे कैसे यहाँ पर लिख देंगे। अब करो, दोनों नेगेटिव है तो क्या होगा, एडिशन, और साइन लगेगा माइनस का। सेवन और एट कितने होते हैं, फिफ्टीन, साइन लगा दो माइनस का, ठीक है। अब इसको ऐसे कैसे इसके साथ रख दो, समझ आ रहा होगा आई होप। आगे देखते हैं, एक नंबर है नेगेटिव, एक नंबर है पॉजिटिव, तो क्या होता है, रूल क्या कहता है, नेगेटिव पॉजिटिव में सब्ट्रैक्शन, साइन लगेगा बिगर नंबर का। तो सब्ट्रैक्शन कर दो, ट्वेंटी फाइव में से फिफ्टीन को सब्ट्रैक्ट कर दो, five minus five zero, two minus one one. अब इन दोनों में से बिगर कौन सा है, ट्वेंटी फाइव जो है प्लस का, तो आंसर में भी कौन सा साइन लगाएंगे, बिगर नंबर का। तो प्लस टेन को आप सिंपली टेन भी लिख सकते हो। So I hope it's clear. Let's move to the B part. So the statement of B part is given minus thirteen in the bracket plus thirty-two minus eight and minus one. Solve करते हैं इसको फटाफट से रूल्स को यूज़ करते हुए। माइनस थर्टीन यहाँ लिख दो, ब्रैकेट रिमूव कर दो, plus thirty two as it is लिख दो सिंबल्स के साथ, ठीक है। माइनस एट सिंबल के साथ लिख दो, माइनस का वन।
ओके, अब हमने क्या सीखा था कि हम इस तरह के क्वेश्चंस में नेगेटिव इंटीजर्स को एक साथ इकट्ठा कर देते हैं और पॉजिटिव वाले को एक साथ, और फिर उनको सॉल्व करते हैं। अब यहाँ देखो आप, ये भी माइनस का है, है ना, ये भी माइनस का है, ये भी माइनस का है, ये अकेला ही बचा प्लस का। इसको अलग से लिख देंगे और इन तीनों को एक साथ इकट्ठा कर देंगे। माइनस थर्टीन लिख दो यहाँ पर, एक बार के लिए इसको हाइड कर लो, माइनस एट लिख दो, माइनस वन लिख दो, ठीक है। ये तीनों लिख दिए सिंबल के साथ। अब कौन बचा, ये वाला। अब इसको भी यहाँ पीछे लिख दो सिंबल के साथ, प्लस का है ये थर्टी टू। थोड़ा सा ध्यान से जब आप ग्रुपिंग करते हो, जब आप नंबर्स को एक साथ लिखते हो, इधर से उधर, इधर से उधर, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि माइनस लिखूं या प्लस लिखूं, क्या करूं। तो हमेशा ही जब नंबर्स को आगे से पीछे या पीछे से आगे लेके आओ सिंबल्स के साथ, इसलिए मैं बार बार रिपीट करती हूँ कि सिंबल्स के साथ। अगर ये माइनस वन है तो इसको माइनस वन पहले बोलो, माइनस वन, तब लिखते हुए फिर से बोलो माइनस वन, फिर गलत नहीं होगा। अब तीनों माइनस के लिख दें यहाँ पर, और ये प्लस थर्टी टू था तो प्लस थर्टी टू मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है। सो हमने माइनस के एक साथ कर लिए और प्लस वाला एक तरफ। अब करेंगे सोल्व। अब तीनों ही नंबर माइनस फैमिली से हैं तो क्या होगा, एडिशन, और साइन भी लगेगा माइनस का। Thirteen plus one fourteen, fourteen plus eight fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, ठीक है। ये आ गया माइनस का ट्वेंटी टू। अब इसको एज इट इज लिख दो, ये तो सारे सोल्व हो गए, प्लस का थर्टी टू, ठीक है। अब हमारा क्वेश्चन बहुत ही सिंपल हो गया, एक है नेगेटिव इंटीजर, एक है पॉजिटिव इंटीजर, तो क्या होगा, सब्ट्रैक्शन, और साइन लगेगा बिगर नंबर का, ठीक है। सो थर्टी टू में से ट्वेंटी टू को सब्ट्रैक्ट करो, two minus two zero, three minus two one. बड़ा कौन सा है इन दोनों में से, थर्टी टू, तो साइन भी लगेगा प्लस का। अब इसको हम टेन भी लिख सकते हैं, ठीक है। सो आई होप ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। करते हैं C part. So the statement of C part is given minus seven in the bracket plus minus eight in the bracket plus minus nineteen in the bracket, ठीक है। करके देखते हैं, माइनस सेवन लिख दो, ब्रैकेट रिमूव। अब देखो प्लस और माइनस जब मिलेंगे तो क्या होगा, माइनस, प्लस बाहर है ब्रैकेट से, ब्रैकेट के अंदर है माइनस, तो प्लस माइनस बन जाएंगे माइनस, ठीक है। नंबर को लिख दो एट। अब फिर से प्लस माइनस, ब्रैकेट के अंदर माइनस, बाहर प्लस, प्लस माइनस माइनस, आ गया नाइन्टी।
ओके, अब आगे देखते हैं हम, तीनों ही नंबर है माइनस के, ठीक है, तो सिंपली क्या होगा, एडिशन और साइन भी लगेगा माइनस का। ओके, तो कर देते हैं इसका एडिशन। सेवन और एट कितने होते हैं, फिफ्टीन, फिफ्टीन में नाइन्टी ऐड कर दो, नाइन्टी और टेन हंड्रेड, हंड्रेड और five one hundred five, one hundred five, तीनों माइनस के हैं, सो माइनस फैमिली बन गई। ठीक है, अभी करते हैं next part. So the D part is given fifty minus minus forty in the bracket minus minus two in the bracket. करते हैं इसको सोल्व। देखो फिफ्टी ऐसे कैसे लिख दो नीचे, प्लस का है, ऐसे ही आ जाएगा। अब माइनस माइनस क्या बन जाएंगे, देखो माइनस ब्रैकेट के बाहर, माइनस ब्रैकेट के अंदर, माइनस माइनस प्लस, ठीक है, प्लस फोर्टी को लिख दो ऐसे कैसे। अब फिर से माइनस माइनस क्या बन जाएंगे, प्लस, नंबर क्या है टू। अब ये क्वेश्चन तो बिल्कुल ही सिंपल है, <laughs> तीनों ही नंबर्स हैं प्लस में और इनको क्या करेंगे ऐड। Fifty plus forty ninety, ninety plus two ninety two, answer लिख दो नाइन्टी टू। क्वेश्चन हो गया। So this was the last question of this exercise. अगर आपको कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। And thank you for watching, take care, bye bye.